नमस्कार दोस्तों, gk Sansar में आप सभी का स्वागत है। आज की इस वीडियो सेशन में हम सब देखेंगे ज्योग्राफी का इंपॉर्टेंट टॉपिक और इसके अंतर्गत डिस्कस करेंगे विश्व की प्रमुख स्थानीय पवन, उसके प्रकृति और उसके स्थान की सूची। तो दोस्तों, इन सब चीजों को जानने से पहले हम जानेंगे स्थानीय पवन किसे कहते हैं, व्यापारिक पवन किसे कहते हैं और इनकी क्या विशेषताएं हैं। तो दोस्तों, मैं आपको बता दूं, इसी तरह का वीडियो अगर आपको रेगुलर बेसिस पे चाहिए तो आप हमारे चैनल से जुड़ सकते हैं। जुड़ने के लिए चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और पास में जो बेल आइकन है उसे प्रेस कर लीजिए। और जब वीडियो पसंद आए तो लाइक कीजिएगा और अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिएगा। और आपको बता दें दोस्तों, इस सेशन का अगर आप पीडीएफ डाउनलोड करना चाहते हैं तो उसके लिए आप डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जाइए और वहां से लिंक के माध्यम से आप इसे डाउनलोड कर पाएंगे। तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं। तो सबसे पहले हम देखते हैं स्थानीय पवन किसे कहते हैं। आपको बता दें दोस्तों कि स्थानीय धरातलीय बनावट, तापमान एवं वायु दाब की विशिष्ट स्थिति के कारण संभवतः क्या होता है कि प्रचलित पवन जो होते हैं उसके विपरीत प्रवाहित होने वाले जो पवन होती है उसे स्थानीय पवन के रूप में जाना जाता है। क्लियर? देखिए, स्थानीय धरातलीय बनावट, तापमान एवं वायु दाब की विशिष्ट स्थिति के कारण क्या होता है कि प्रचलित पवन जो होते हैं उसके विपरीत जो पवन प्रवाहित होती हैं उसे स्थानीय पवन के रूप में जाना जाता है। और इनका जो प्रभाव होता है वो अपेक्षाकृत छोटे क्षेत्रों पर पड़ता है और ये क्षोभ मंडल की सबसे नीचे की परतों तक ही सीमित रहती है। क्लियर? अगला है दोस्तों, व्यापारिक पवन किसे कहते हैं? तो आपको बता दें कि दक्षिणी अक्षांश के क्षेत्र अर्थात उपोष्ण एवं उच्च दाब कटिबंधों से भूमध्य रेखीय निम्न वायु दाब कटिबंध की ओर दोनों गोलार्धों में वर्ष भर निरंतर प्रवाहित होने वाले पवन को व्यापारिक पवन कहा जाता है। और ये पवन जो होता है दोस्तों वर्ष भर एक ही दिशा में निरंतर बहती है, इसका डायरेक्शन चेंज नहीं होता है। सामान्यतः क्या होता है कि इस पवन को उत्तरी गोलार्ध में उत्तर से दक्षिण दिशा में और दक्षिणी गोलार्ध में दक्षिण से उत्तर दिशा में प्रवाहित होना चाहिए, लेकिन फेरल के नियम और कोरियोलिस बल के कारण क्या होता है कि उत्तरी गोलार्ध में ये अपनी दाईं और दक्षिणी गोलार्ध में अपनी बाईं ओर विक्षेपित हो जाती है। दोस्तों, आपसे पूछा जा सकता है कि व्यापारिक पवनें जो हैं वो उत्तरी गोलार्ध में अपनी दाईं और दक्षिणी गोलार्ध में अपनी बाईं ओर विक्षेपित होती है, वो किस कारण विक्षेपित होती है? तो ये होता है फेरेल के नियम और कोरियोलिस बल के कारण। तो चलिए दोस्तों, अब देखते हैं कि इनकी विशेषताएं क्या हैं। व्यापारिक पवनों की विशेषताएं जो हैं कुछ प्रमुख, वो हम डिस्कस कर लेते हैं। व्यापारिक पवनों को अंग्रेजी में ट्रेड विंड्स कहते हैं। ठीक है दोस्तों, आपको पता होना चाहिए कि व्यापारिक जो पवन है उसे ट्रेड विंड्स इंग्लिश में कहा जाता है। और ट्रेड का जो मतलब है दोस्तों वो क्या होता है, तो उससे पहले आप जान लीजिए कि ट्रेड शब्द कहां से लिया गया, तो ये जर्मन भाषा से लिया गया है और इसका तात्पर्य होता है निर्दिष्ट पथ या मार्ग। और इसे स्पष्ट है कि हवाएं एक निर्दिष्ट पथ पर वर्ष भर एक ही दिशा में बहती रहती है। और उत्तरी गोलार्ध में ये हवाएं जो होती हैं उत्तर पूर्व से दक्षिण पश्चिम की ओर बहती है। और वहीं दक्षिणी गोलार्ध में क्या होता है कि इनकी दिशा जो होती है वह दक्षिण पूर्व से उत्तर पश्चिम की ओर होती है।
और इसके कुछ खास बात है दोस्तों कि नियमित दिशा में निरंतर प्रवाह के कारण क्या हुआ, प्राचीन काल में जो व्यापारी थे उन्हें पाल युक्त जलयानों से संचालन में इन हवाओं से काफी मदद मिलती थी, जिस कारण इन्हें व्यापारिक पवन कहा जाने लगा था। यहाँ देखिए इंटरेस्टिंग फैक्ट है कि इसे व्यापारिक पवन क्यों कहा जाने लगा। तो देखिए नियमित दिशा में निरंतर निरंतर प्रवाह के कारण प्राचीन काल में जो व्यापारी हुआ करते थे पालयुक्त जलयानों के संचालन में इन हवाओं से उन्हें मदद मिलती थी और इसी कारण इन्हें व्यापारिक पवन कहा जाने लगा था। भूमध्य रेखा के समीप दोनों व्यापारिक पवन जो होते हैं आपस में मिलकर अत्यधिक तापमान के कारण ऊपर उठ जाती है और घनघोर वर्षा का कारण बन जाती है, क्योंकि वहां पहुंचते पहुंचते यह जल वाष्प में पूर्णतः संतृप्त हो जाती हैं और इसी कारण यह वर्षा के कारण बनती हैं। आपको बता दें कि व्यापारिक पवनों का विश्व में मौसम पर भी व्यापक प्रभाव पड़ता है। तो दोस्तों आपको बता दें कि हम लोगों ने जो इंपॉर्टेंट फैक्ट डिस्कस किया, अब हम देखते हैं कि विश्व की प्रमुख स्थानीय पवन की सूची क्या है, कौन से पवन जो है कहाँ पे अवस्थित है और उसकी क्या प्रकृति है। तो चलिए देखते हैं बारी बारी से। तो देखिए आपके पास लिस्ट आ गया है। सबसे पहले हम बात करते हैं लू की। तो देखिए स्थानीय पवनों का जो नाम है दोस्तों लू, और ये इसका जो प्रकृति होता है वो गर्म और शुष्क होता है और ये उत्तर भारत और पाकिस्तान में बहता है। वही है दोस्तों हबूब। हबूब जो है इसका प्रकृति गर्म है और ये सूडान का है। उसके बाद आता है चिनुक। चिनुक जो हो दोस्तों ये गर्म और शुष्क होता है, ये रॉकी पर्वत पर स्थित है। उसके बाद आता है दोस्तों मिस्ट्रल। मिस्ट्रल जो है इसका प्रकृति ठंडी है और ये स्पेन और फ्रांस में बहती है। हरमटन जो है ये गर्म और शुष्क होता है और ये पश्चिम अफ्रीका का पवन है। उसके बाद बात करें सिरोका, सिरोको को, तो सिरोको जो है इसका प्रकृति गर्म और शुष्क होता है और इस सहारा मरुस्थल का पवन है। उसके बाद आता है दोस्तों सिमून। सिमून जो है गर्म और शुष्क है और ये अरब मरुस्थल का पवन है। नेक्स्ट है दोस्तों बोरा। बोरा जो है ठंडी और शुष्क हुआ करती है, इसकी प्रकृति है और इटली और हंगरी में बहती है। उसके बाद देखिए तो बिलजर्ड है। बिलजर्ड जो है इसकी प्रकृति ठंडी होती है और ये टुंड्रा प्रदेश में बहती है। वहीं बात करें लेवेंतर की, लेवेंतर जो है इसकी भी ठंडी होती है प्रकृति और ये स्पेन की पवन है। तो दोस्तों वीडियो पसंद आया तो लाइक कीजिएगा, अपने दोस्तों के साथ शेयर जरूर कीजिएगा। देखिए अगला जो हमारा है वो है ब्रिक फील्डर। तो ब्रिक फील्डर का जो प्रकृति होता है दोस्तों वो गर्म और शुष्क होता है और ये ऑस्ट्रेलिया का पवन है। उसके बाद अगला आता है फ्राइजेम। फ्राइजेम का जो प्रकृति है वो ठंडी है और ये ब्राजील की पवन है।
उसका आगे है दोस्तों पापा गयो। पापा गयो जो है ये ठंडी एवं शुष्क इसकी प्रकृति है और ये मैक्सिको की पवन है। उसके बाद जो नेक्स्ट आता है वो आता है खमसीन। खमसीन का जो प्रकृति है दोस्त ये है गर्म और शुष्क और ये मिस्र की पवनें हैं। नेक्स्ट जो है दोस्तों वो है सोलोनो। सोलानो जो है ये गर्म और आर्द्रता युक्त इसकी प्रकृति होती है और ये सहारा में पाया जाता है। पुनाज, पुनाज जो है इसकी प्रकृति ठंडी और शुष्क है और ये इंडीज पर्वत पे बहने वाली पवन है। उसके बाद दोस्तों आता है पुरगा। पुरगा जो है इसकी प्रकृति ठंडी है और ये साइबेरिया में बहने वाली पवन है। नेक्स्ट है नॉर्वेस्टर। नॉर्वेस्टर का जो प्रकृति है गर्म है और ये न्यूजीलैंड की पवन है। सांता एना ये गर्म और शुष्क हुआ करती है और ये कैलिफोर्निया में बहती है। नेक्स्ट है सामल। सामल का भी प्रकृति जो है गर्म एवं शुष्क है और ये इराक और ईरान के बीच बहती है। उसके बाद नेक्स्ट जो पवन है दोस्तों वह है जोंडा। जोंडा का भी प्रकृति है गर्म एवं शुष्क और इसका जो स्थान है वो है अर्जेंटीना। उसके बाद आता है पैम्पेरो और इसकी प्रकृति है ठंडी और ये पंपास मैदान में बहती है। तो दोस्तों जैसा कि आप देख पा रहे होंगे सबसे ज़्यादा जो प्रकृति है यहाँ पे पवनों की वो है गर्म और शुष्क। ठीक है, तो इस तरह से हम लोगों ने महत्वपूर्ण डिस्कस किया इनके प्रकृति और स्थान, साथ साथ ये भी जाना कि स्थानीय पवन किसे कहते हैं, व्यापारिक पवन किसे कहते हैं। तो अगर आपको लगा कि ये वीडियो यूजफुल है तो आप इस वीडियो को लाइक कीजिए, अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिए और अगर इसी तरह के वीडियो आपको चाहिए तो कमेंट बॉक्स में जरूर बताइएगा। तो चलिए मिलेंगे आप सभी के साथ नेक्स्ट।